नमस्कार किसान भाइयों, हमारा हमेशा प्रयास रहता है कि आपको ऐसी जानकारियाँ दी जाएँ जिससे आप खेती अच्छे से कर पाएँ, अच्छी प्रॉफिट ले पाएँ, अच्छा उत्पादन ले पाएँ और लागत आदि जो है उसमें आप कटौती कर पाएँ। अगर आप लागत ही ज़्यादा लगा देंगे तो आप कितनी भी कोशिश करें आपकी इनकम में बचत नहीं होगी। तो हमारा प्रयास यही रहता है और इसी क्रम में दोस्तों धान की वैरायटियाँ आज हम दो ऐसी लेकर आए हैं जो आपको कम लागत में भी शानदार उपज दे देंगी। रोग बीमारियाँ लगने के काफ़ी चांस कम हैं और नई प्रजातियाँ हैं जो आप लगा करके काफ़ी अच्छी पैदावार भी ले सकते हैं। धान की जो मैंने पहली वैरायटी शामिल किया है बायर धान की अराइज एजेड पैंसठ पचासी एस टी नाम से मार्केट में आती है और यह एक नई किस्म है जिसका सीड्स आपको मार्केट में इतनी आसानी से शायद सभी दुकानों पे ना मिले, लेकिन तलाश करेंगे तो आपको ये धान की वैरायटी मिल जाएगी, क्योंकि नई वैरायटियों को मिलना थोड़ा मुश्किल होता है, तो इसलिए आपको थोड़ा प्रयास करना पड़ेगा। इस वैरायटी की यदि हम खासियत की बात करें तो आप इस वैरायटी को लगाएंगे तो मात्र 110 से 120 दिन में तैयार हो जाएगी, जो नर्सरी के डालने से लगा करके कटाई तक का टाइम है। और इतने कम टाइम में अगर आप इसको समय पर बुआई करेंगे तो निश्चित ही आप फसल चक्र के रूप में सब्जियों की खेती या अगेती गन्ने की बुआई कर सकते हैं, जो आज के समय को ध्यान में रखते बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए कम अवधि की वैरायटी को अगर आप लगाना चाहते हैं तो ये वैरायटी आपको काफ़ी अच्छी पसंद आएगी। इस किस्म में किसानों को एक फ़ायदा और भी है, क्योंकि किसान भाई लंबा और पतला चावल यदि लेना चाहते हैं तो ये वैरायटी जो है आपको लंबे और पतले दाने वाला ही धान देगी। क्योंकि इस वैरायटी को अगर आप लगाना चाहते हैं अपने लिए, खाने के लिए या मार्केट में बिक्री के लिए, तो लंबा और पतला दाना होने के बावजूद मार्केट में भी काफ़ी अच्छा प्राइस दे देगी और खाने के लिए लगाना चाहते हैं तो खाने के लिए भी काफ़ी अच्छी साबित होगी। बालियों की लंबाई की बात करें तो अच्छी खासी इसकी लंबाई होती है, क्योंकि प्रत्येक बाली में 250 से 270 तक दाने निकलते हैं। दाने का वजन सामान्य होता है, क्योंकि पतला दाना होता है तो बहुत दाने का वजन नहीं होता है, लेकिन फिर भी सामान्य दाने के वजन होते हुए भी गुच्छेदार बालियाँ होती हैं, जिससे आपको पैदावार जो है 25 से 30 कुंतल तक एक एकड़ में मिल जाता है। कम अवधि की होने के कारण अगर आप इस किस्म को लगाते हैं तो कल्लों की संख्या तो 15 से 20 तक सामान्य रूप से निकलती है, लेकिन आपको सुझाव दिया जाता है कि अगर आप इस वैरायटी को लगाते हैं तो लाइन से लाइन की दूरी और पौधे से पौधे की दूरी 15 सेंटीमीटर ही रखें, जिससे अगर सामान्य रूप से कम भी कल्ले निकलते हैं तब भी आपको उत्पादन काफ़ी अच्छा मिल जाए। नई वैरायटी होने के कारण बीएलबी रोग की प्रतिरोधी किस्म है, तो अभी नई ही वैरायटी है तो बीएलबी लगने का चांस वैसे भी नहीं है। हाइब्रिड किस्में वैसे भी नया सीड्स तैयार किया जाता है तो उसमें जो है, जो रोग प्रतिरोधी किस्में होती हैं उसमें उसकी पूरी सहनशील क्षमता होती है। तो इस वैरायटी को लगा करके आप बीएलबी रोग से बिल्कुल निश्चिंत हो सकते हैं। दूसरी जो रोग बीमारी थोड़ी बहुत आ सकती हैं, जैसे पास के खेत में कोई रोग बीमारी लगी है तो आपके खेत में भी फैलने का खतरा है, तो उसके लिए आपको सामान्य रूप से एक बार स्प्रे ज़रूर करना चाहिए। बाकी यदि हम इस वैरायटी को लगाते हैं तो आपको दो से तीन सिंचाइयाँ करने की आवश्यकता पड़ेगी। अच्छी खासी पैदावार मिल जाएगी आपको कम टाइम पर। तो नई वैरायटी है, नई वैरायटी को आप ट्राई ज़रूर करिएगा और तलाश कीजिएगा। अगर आपको अपने मार्केट में मिल जाता है तो इस वैरायटी को आप लगा सकते हैं। समय पर रोपाई यदि आप नहीं कर पाते हैं, किसी कारण से लेट हो जाते हैं, तो लेट के रूप में भी आप लगा सकते हैं। और अगर आप इसको जुलाई के अंत तक भी लगा देते हैं, अगस्त के पहले सप्ताह तक भी लगा देते हैं, तब भी आपको उत्पादन में कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, बशर्ते इक्कीस से पच्चीस दिन की नर्सरी ही लगाना है। और धान की रोपाई करने के बाद जो टाइम पर कटाई लेट वाली वैरायटियाँ होती हैं उसी टाइम पर आप कटाई कर पाएंगे। तो दो ऑप्शन आपके लिए इस वैरायटी को लगाने के मिल जाते हैं। अब दूसरी जो वैरायटी है वो भी बायर की ही वैरायटी है, इसका नाम है स्विफ्ट गोल्ड। स्विफ्ट गोल्ड जो वैरायटी है ये बीएलबी रोग की ये भी प्रतिरोधी किस्म है। दाने का वजन इसका अच्छा होता है क्योंकि मध्यम मोटा होता है और पहली जो मैंने वैरायटी बताई है उसका दाना पतला होता है, तो ये मध्यम मोटा होता है। 250 से 270 तक इसमें भी दाने होते हैं। 25 से 30 कुंतल तक आपको इससे भी पैदावार मिल जाएगी। और रोपाई के समय को यदि निकाल दिया जाए तो मात्र 90 दिन में ही ये फसल पककर तैयार हो जाती है। यदि रोपाई का टाइम हम नर्सरी डालने का जोड़ लें तो 110 से 120 दिन में ये भी फसल पककर तैयार हो जाती है। फसल चक्र के रूप में अगर आप इसको अगेती बुआई करते हैं तो आसानी से सब्जियों की और अगेती आलू, गेहूँ और गन्ने की बुआई कर सकते हैं। अगर आप किसी कारण से लेट हो जाते हैं तो लेट के रूप में भी आप इसको अंतिम जुलाई या सप सप्ताह जो पहला होता है अगस्त का, उस टाइम तक आप इसको भी रोपाई कर सकते और समय पर कटाई कर सकते हैं, जिससे आप गेहूं आदि की समय पर बुआई कर पाएंगे। इसमें भी आपको दो से तीन सिंचाइयों की ज़रूरत पड़ेगी। किसान भाइयों, एक महत्वपूर्ण जानकारी आपको ज़रूर देना चाहेंगे। किसी भी वैरायटी को आप लगाते हैं तो उस वैरायटी के अनुसार ही आपको सभी चीज़ों को ध्यान रखना है, क्योंकि कम अवधि की जो वैरायटियाँ होती हैं, पहली बात तो उनकी पौध से पौध की दूरी को आपको कम करना है और दूसरी चीज़ आप 21 दिन की नर्सरी की ही रोपाई कर दें, 25 दिन के ऊपर नहीं करना चाहिए। अगर आप 25 दिन के ऊपर जाते हैं तो पैदावार कम मिलेगी, कलों की संख्या कम हो जाएगी और बहुत तरह की अन्य भी दिक्कतें आएंगी जिससे आपका उत्पादन घट जाता है। तो इसलिए जब भी आप किसी भी वैरायटी को लगाएं तो उस चीज़ को ध्यान में रखकर ही लगाएं। बाकी अगर आप इन वैरायटियों को लगाना चाहते हैं तो आसानी से आप लगा सकते हैं, कम पानी में भी अच्छी खासी ये पैदावार दे देती हैं। तो बस दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।